Hello everyone, welcome to my channel CCEK with Pooja. तो आज की क्लास में हम लिब्रे ऑफिस राइटर से रिलेटेड शॉर्टकट कीज़ के बारे में जानने वाले हैं। ट्रिपल सी के एग्ज़ाम में शॉर्टकट की से रिलेटेड क्वेश्चंस जो है वो किस तरीके से पूछे जाते हैं, तो आज उन क्वेश्चंस के बारे में हम बात करने वाले हैं। प्लस जो शॉर्टकट कीज़ पूछे जाते हैं उनको हम प्रैक्टिकल करके देखने वाले हैं कि वो हमारे डॉक्यूमेंट में किस तरीके से इस्तेमाल की जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो लिब्रे ऑफिस राइटर शॉर्टकट कीज़ में आज हमने वो शॉर्टकट कीज़ रखी हुई हैं जो ट्रिपल सी के एग्ज़ाम में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनसे रिलेटेड। तो, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है, राइटर में पेज के सभी कंटेंट्स को सेलेक्ट करने के लिए कीबोर्ड से किस की का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर डॉक्यूमेंट पर काम करते हैं तो अगर आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स के कंटेंट को एक बार में सेलेक्ट करना है तो आप इनमें से किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Control shift plus A, control B, control A या कंट्रोल सी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कंट्रोल प्लस ए। जब आप डॉक्यूमेंट पर, जब आप लिब्रे ऑफिस राइटर के डॉक्यूमेंट पर काम करते हैं तो पूरे कंटेंट को एक बार में इस्तेमाल करने के लिए हम कंट्रोल प्लस ए जो है वो कीबोर्ड से शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्टिव डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए शॉर्टकट की है। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर के डॉक्यूमेंट पर काम कर रहे हैं तो अगर आप उस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना, करने वाले हैं तो उसके लिए किस किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Control P, control K, control A या control plus shift plus O. तो ध्यान रखिएगा इसका जो राइट आंसर है वो है control plus P. Control plus K जो है वो हाइपर लिंक इंसर्ट करने की शॉर्टकट की है। कंट्रोल प्लस ए जो आपने पिछले क्वेश्चंस में ये भी देखा, कंट्रोल प्लस ए जो है वो ऑल डॉक्यूमेंट पर जितना भी कंटेंट है उसको सेलेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और control plus shift plus O जो है ये डॉक्यूमेंट पर प्रिंट प्रीव्यू करने की जो है वो शॉर्टकट की है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में कर्सर के बाईं साइड एक करेक्टर मूव करने के लिए शॉर्टकट की है। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में कर्सर के लेफ्ट साइड के करेक्टर को मूव कराना चाहते हैं तो इनमें से किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Control plus left arrow, control plus right arrow, control plus down arrow, control plus up arrow. ध्यान रखिएगा कीबोर्ड पर चार बटन्स होते हैं जिनको हम कर्सर कंट्रोल की बोलते हैं, क्योंकि ये जो हमारे कर्सर को है वो मूव करने के काम आते हैं। जैसे अगर हमारा कर्सर किसी भी पोजीशन में रखा है और उसको हमें लेफ़्ट साइड के करेक्टर को मूव कराना है तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस लेफ़्ट एरो जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका फर्स्ट वाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट या शब्द को बोल्ड मोटे अक्षर में लिखने के लिए शॉर्टकट की है। यानी कि अगर आप किसी भी सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट या शब्द को बोल्ड या मोटे अक्षर में लिखना चाहते हैं तो उसकी शॉर्टकट की क्या होगी? Control plus V, control plus I, control plus U या control plus shift plus V. तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका A, control plus V. Bold की जो शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस बी जो है वो हम यूज़ करते हैं, कंट्रोल प्लस आई इटैलिक के लिए होता है, कंट्रोल प्लस यू जो है वो अंडरलाइन के लिए होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैराग्राफ को पेज के बीचों बीच में लाने के लिए या शब्दों को बीच में लिखने की शॉर्टकट की क्या है? या आप ये भी कह सकते हैं कि शब्दों जो हमारा अलाइनमेंट है अगर हम उसको बीच में लिखना चाहते हैं तो पैराग्राफ को पेज के बीचों बीच में लाने के लिए या शब्दों को बीच में लिखने के लिए शॉर्टकट की है control plus F, control plus E, control plus H या कंट्रोल प्लस आई। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कंट्रोल प्लस ई, जिसको हम अलाइनमेंट बोलते हैं, अलाइन भी बोलते हैं। तो अगर आप अपने पेज के या पैराग्राफ के बीच बीच से कोई चीज़ लिखना स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस ई जो है वो शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं। इससे जो हमारा अलाइनमेंट है वो सेंटर हो जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, फाइंड और रिप्लेस डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए शॉर्टकट की क्या है? Control plus H, control plus R, control plus G या कंट्रोल प्लस एम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, कंट्रोल प्लस एच, यानी कि अगर हमें फाइंड या रिप्लेस डायलॉग बॉक्स ओपन करना है तो उसके लिए हमें कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एच जो है वो शॉर्टकट की इस्तेमाल करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइटर में लाइन की शुरुआत में जाने के लिए शॉर्टकट की है। अगर आप राइटर डॉक्यूमेंट पर काम कर रहे हैं और आपको लाइन की शुरुआत में जाना है तो इसकी शॉर्टकट की क्या है? एंड की, कंट्रोल प्लस होम की या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है होम की, क्योंकि अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में लाइन की शुरुआत में आना आना आने आना चाहते हैं, अगर आप राइटर में किसी भी टेक्स्ट की लाइन की शुरुआत में आना चाहते हैं तो उसके लिए हम होम की का जो है वो इस्तेमाल करते हैं। एंड की जो होता है वो उसी लाइन के आखिरी में जाने के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में सबस्क्रिप्ट देने के लिए शॉर्टकट की है। Control plus A, control plus B, control plus E या कंट्रोल प्लस एफ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कंट्रोल प्लस वी। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में सबस्क्रिप्ट देना देना चाहते हैं तो उसके लिए control plus shift plus V जो है वो शॉर्टकट की इस्तेमाल करनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट की शुरुआत में जाने के लिए शॉर्टकट की है। ध्यान रखिएगा उस क्वेश्चन में लिखी हुए लाइन पर आने, शुरुआत में आने की बात हो रही थी। अब ये क्वेश्चन है डॉक्यूमेंट की शुरुआत में आने के लिए, तो डॉक्यूमेंट की शुरुआत में आने के लिए किस की का इस्तेमाल करते हैं? कंट्रोल प्लस होम की, कंट्रोल प्लस एंड की, कंट्रोल प्लस पेज अप या कंट्रोल प्लस पेज डाउन। तो अगर आप डॉक्यूमेंट की शुरुआत में आना चाहते हैं, आपका कर्सर पूरे डॉक्यूमेंट के किसी भी एरिया में है, तो अगर आपको एकदम शुरुआत शुरू वाली लाइन पे आना है तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस होम जो है शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइटर में फॉन्ट साइज़ बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? Control plus open square bracket, control plus control plus close bracket, control plus open square bracket, control plus right arrow key या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ए, यानी कि control plus open open square bracket. Next question है, राइटर में डॉक्यूमेंट के अंत में जाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? अगर आप राइटर डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट के लास्ट में जाना चाहते हैं तो इसके लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? Control end key, control home key, control plus shift plus end key या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, शुरुआत में डॉक्यूमेंट की शुरुआत में जाने के लिए हम कंट्रोल होम करते हैं, बट डॉक्यूमेंट की लास्ट में जाने के लिए हम कंट्रोल प्लस एंड की का जो है वो इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्टिव डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? कंट्रोल प्लस एस या control plus shift plus S, control S या control plus F twelve, control plus S या control plus alt plus S या इनमें से कोई नहीं। ध्यान रखिएगा, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका फर्स्ट, कंट्रोल प्लस एस या control plus shift plus S. Control S या कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व जो होता है ये एम एस वर्ड में इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में एक नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? Control plus N, control plus shift plus N, control plus O या ये सभी। अब इस इस क्वेश्चन में नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए जो है शॉर्टकट की पूछ रहा है। लिब्रे ऑफिस राइटर के अंदर जब हम न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, ब्लैंक डॉक्यूमेंट, तो उसकी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइटर में शब्दों को बाईं से अलाइन में लाने के लिए किस शॉर्टकट की जो है वो हम इस्तेमाल करते हैं? बाईं मतलब है लेफ्ट, तो राइटर में शब्दों को लेफ्ट से अलाइन में लाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? Control plus E, control plus L, control plus R या कंट्रोल प्लस जे। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका बी, कंट्रोल एल, क्योंकि लेफ्ट अलाइन की जो शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल एल, जिससे हमारा डॉक्यूमेंट है वो लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करता है। जब आप कोई, कोई भी चीज़ टाइप करते हो तो लेफ्ट एरिया से राइट एरिया की तरफ जाता है। तो ये थे आपके लिब्रे ऑफिस राइटर शॉर्टकट कीज़ जो अक्सर ट्रिपल सी के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आपको भी इन तो आपको भी इन शॉर्टकट की के बारे में मालूम होना चाहिए अगर आप ट्रिपल सी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो उम्मीद तो ये थे आज के हमारे लिब्रे ऑफिस राइटर शॉर्टकट कीज़ के एग्ज़ाम के क्वेश्चन जो एग्ज़ाम में आते रहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको आज की ये सीरीज़ जो है वो समझ में आई होगी, क्वेश्चन जो हैं वो आपके एग्ज़ाम में आपकी हेल्प करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में हम इसी तरीके से कुछ और क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे।